नमस्कार दोस्तों, हाजिर हैं आपके सामने एक और video लेकर के, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आज शहरी निकाय चुनाव का रिजल्ट जो कि हाई कोर्ट में आज हियरिंग थी उसका आने वाला था, और आज क्या ऐसा हुआ कि हाई कोर्ट ने कोई भी जजमेंट नहीं दिया, कोई भी नतीजा आज की हियरिंग का नहीं निकला और फिर से एक और तारीख, तारीख और तारीख हरियाणा की आम जनता को मिल गई है। बिल्कुल आप विश्वास नहीं करेंगे, एक ऐसा रीज़न जिसके ऊपर कोई भी हरियाणा का वासी बिल्कुल भी विश्वास नहीं करेगा कि क्या ऐसा भी हो सकता है इतने इम्पोर्टेंट मुद्दे के ऊपर, और ये इस वजह से तारीख मिल जाए। बिल्कुल सही आप सोच रहे हैं। दूसरी तरफ एक और मुद्दा भी था जो कि सुप्रीम कोर्ट में मध्य प्रदेश राज्य के जो पंचायत चुनाव हैं उनको लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी लगी हुई थी, उसमें भी एक ऐतिहासिक फैसला जो कि सरकार को फटकार लगाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, वो भी हम आपको बताएंगे। और इन दो, इस फैसले का और हरियाणा पंचायत चुनाव का जो, जो हाई कोर्ट में जो केस चल रहा है, निकाय चुनाव का और पंचायत चुनाव का, उन, उन दोनों को आपस में जोड़कर क्यों देखना चाहिए और उनका क्या कनेक्शन हो सकता है, इस बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आग-, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और ये video अगर आपको पसंद आएगी, वो तो डेफिनेटली आएगी, हमें मालूम है, तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो शुरुआत करते हैं 10 मई, आज 10 मई थी और शहरी निकाय चुनाव का रिजल्ट हाई कोर्ट में जो हियरिंग चल रही थी उसका आने वाला था। हाई कोर्ट को आज अपना फैसला देना था जिसका कि आज हियरिंग थी। लेकिन आप विश्वास करेंगे, जो सरकार की तरफ से एडिशनल एडवोकेट जनरल जो कोर्ट में सरकार का पक्ष रखना, रखते हैं इस मुद्दे पर हाई कोर्ट में, वही आज छुट्टी पर थे, जिसकी वजह से हाई कोर्ट ने 17 मई एक नई तारीख हरियाणा में शहरी निकाय चुनाव के लिए दे दी है। अब हो सकता है कि 17 मई को ये फैसला आ जाए, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि आज की तरह ऐसा कोई मजाक हरियाणा की जनता के साथ ना हो। दूसरी तरफ मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव भी लगभग लगभग तीन साल से देरी से चल रहे हैं। अभी भी तीन साल बीत चुके हैं और मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव पर कोई खबर नहीं है। आप ये सोचिए, हरियाणा में तो सिर्फ सवा साल ही गुजरा है, लेकिन वहाँ भी एक भाजपा सरकार है और हरियाणा में भी भाजपा की सरकार है। इस मुद्दे पर हम नहीं जाते हैं, ये एक राजनीतिक बहस है जिसके ऊपर जाएंगे तो ये video बहुत लंबी हो जाएगी। अब क्योंकि पंचायत चुनाव, जो मध्य प्रदेश के पंचायत चुनाव थे, उनसे जुड़ा हुआ केस सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ था, वहाँ सुप्रीम कोर्ट ने ये टिप्पणी करते हुए मध्य प्रदेश सरकार को फटकार लगाई है और एक ऐतिहासिक फैसला उन्होंने दिया है कि आपके पास सिर्फ छः महीने का टाइम होता है कि आप पंचायत चुनाव को डिले कर सकते हैं, लेकिन आपने तीन साल गुजार दिए हैं। मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव में जो मेन मुद्दा है, जो सरकार ये कह रही है कि हम ओबीसी रिजर्वेशन के बगैर चुनाव नहीं करवाएंगे, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया है कि अब आप बिना ओबीसी रिजर्वेशन के ही चुनाव करवाएंगे। और स्टेट इलेक्शन कमीशन, जो राज्य निर्वाचन आयोग है मध्य प्रदेश का, उसको ये आदेश दे दिया है कि आप दो हफ्ते में इसकी अधिसूचना जारी करके आदेश निकाल देंगे। अब जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट है, अब सोचिए उनका क्या हाल होगा। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि ये संविधान की विफलता है कि आपको छः महीने का वक्त मिला मिला होता है जो कि आप लगा सकते हैं। अगर पंचायत इलेक्शन ख़त्म हो गए हैं, अगर पंचायतों का टाइम पूरा हो गया है तो उसके बाद आप छः महीने का डिले कर सकते हैं, लेकिन आपने तीन सात तीन साल गुजार दिए हैं। साथ ही सरकार को ओबीसी के जो आंकड़े सरकार नहीं जुटा पाई और ट्रिपल टेस्ट से अब अगर करवाते हैं तो वो भी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने वो करवाने से मना कर दिया और सरकार को बोल दिया कि आप बिना ओबीसी रिजर्वेशन के ही पंचायत चुनाव करवाएंगे। अब क्योंकि हमने कहा था कि जो मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव का जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो हरियाणा में क्यों इसके साथ कनेक्शन देखना चाहिए, समझना चाहिए, क्योंकि वहाँ भी ओबीसी का रिजर्वेशन का मुद्दा है और हरियाणा में भी ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर के ही याचिका हाई कोर्ट में लगी हुई है। अब इसका सीधा सीधा असर जो है हरियाणा में भी पड़ता दिखाई दे रहा है, बट लेकिन एक राहत की खबर ये है कि मध्य प्रदेश में जो रिजर्वेशन है वो 50 प्रतिशत से ज़्यादा हो गई है। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पर उसको मानने से इनकार कर दिया है और सरकार को ये फैसला सुना दिया है कि आप बिना ओबीसी रिजर्वेशन के ही चुनाव करवाएंगे। लेकिन हरियाणा में ऐसा नहीं है, हरियाणा में ये 50 प्रतिशत से नीचे ही है। इसलिए हम ये मानकर चल रहे हैं कि हरियाणा में ओबीसी जो बीसीए का जो रिजर्वेशन है जो सरकार ने निकाला था उसके ऊपर कोई आंच नहीं आएगी।
अब आपको ये पता चल गया होगा कि हम क्यों कह रहे थे कि एक मजाक हरियाणा की जनता के साथ हो गया है। लेकिन फिर भी क्योंकि हमें तो इंतज़ार ही करना है और वो तो जनता, आम जनता करती ही रहती है हमेशा। तो एक और तारीख सत्रह मई, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। धन्यवाद, जय हिंद।